इस तारिक को ही इसराइल पर इरान के हमले का आखरी फैस ला लिया जा चुका था इरान ने इसराइल पर हमला करने से पहले अपने बड़े शहरों की मारतों पर हाइपर सोनिक हतियार की होर्डिंस लगवाई थी जिसमें लिखा था 400 सेकंड में तेल अवीव यानि यह मिसाइल अगर इरान से लौच की जाए तो इसराइल की राजधानी तेल अवीव तक पहुशने में उसे सिर्फ 400 सेकंड लगेंगे यानि केवल साड़े 6 मिनिट में तेल अवीव में थबाही मच जाएगे इस मिसाइल का नाम है फत्ह है और इसी पर इरान को गुमान है तो आज हम जानेंगे कि इरान और इसराइल की जंग में किसकी फत्ह होगी और किसकी सेना ज्यादा ताकतवर है दरसल मिडल इस्ट में महा संगराम का काउंट डाउन शुरू हो चुका है किसी भी वक्त इरान से निकली इसराइल के नाम की एक मिसाइल आने वाले महायुध का एलान कर सकती है कोई भी रात कयामत की रात हो सकती है तो अब ना धमकियों का वक्त रहा अब ना समझाओते का कोई रास्ता बचा और नहीं अब मौके या बहाने की किसी मुलक को तलाश है एरान के भीतर घुसकर तहरान में इसराइल ने अपने सबसे बड़े दुश्मन हमास चीफ इसमाइल हानिय कोड़ा डाला और इसके बाद अब सवाल सिर्फ एरान की साख का है सवाल मुस्लिम देश्यों की एकता का है ऐसे में मान के चलिए कि अगर इस बार इसराइल पर हमला सिर्फ इरान का ही नहीं होगा बलकि बेरूद से हिजबुला बम फोड़ेगा यमन से हूती हमला करेंगे और सीरिया इराक में मौझूद इरान समर्थित संगठन मिलकर मुकाबला करेंगे तो उधर हमास एक बार फिर पूरी ताकत से खुद को समेट कर इसराइल पर बड़ा हमला करेगा ऐसे में आप सोच सकते हैं और सोच कर हैरान भी हो जाएंगे कि आखिर एक वो देश जो कि भारत के मिजुरम राज जिसे थोड़ा सा ही बड़ा है वो अकेले इतने सारे हमलों का इतने सारे मुलकों का कैसे जवाब देगा कैसे मुकाबला करेगा तो आई आज आपको बताते हैं कि इरान और इसराइल की ताकत की सीमा क्या है किसके पास ऐसा कौन सा हत्यार या फिर रक्षा कवच है जो कि युद्ध में गेम चेंजर साबित हो सकता है सबसे पहले बात इरान की फटह मिसाइल की करते हैं जो कि एक मीडियम रेंच की बलिस्टिक मिसाइल है 1400 किलोमीटर दूर तक मार करने की कुवत रखती है आवाज की स्पीड से 15 गुना ज्यादा दौड लगाती है इसमें 350-400 किलोग्राम का वारहेड लगाया जा सकता है यह मिसाइल सॉलिट फ्यूल इंजिन से उड़ान भरती है इसे किसी भी दिशा में कभी भी मोडा जा सकता है यह मिसाइल आसानी से किसी भी राडार को चकमा दे सकती है सबसे बड़ी बात इरान के इस फतह मिसाइल की यह है कि इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम किसी तरह अगर इस फतह मिसाइल को ट्रेक कर भी लेगा तो लेकिन इससे रोक नहीं पाएगा यह रोक यह नहीं रुकेगी यह तेल अवीव जाकर ही फटेगी दुनिया को अपनी 90 प्रतीशत सटीक रिजल्ट देकर चौकाने वाला इसराइल का आईरन डोम खुद भी फतह मिसाइल की ताकत को देखकर उसकी टेकनलोजी को देखकर हैरान है 13 अप्रेल को इसराइल का आईरन डोम और दूसरे रोडिफेंस सिस्टम साथ इरानी बलस्टिक मिसाइलों को नहीं रोग सके थे ये मिसाइले इसराइल के नेवाते में अरबेस पर जाकर गिरी थे अब बात इरान की सेना और सेनिकों की कर लेते हैं इन्हें भी ताकत के तराजू पर तौल कर देख लेते हैं सैनिकों की बात की जाए तो सैनिकों की मामले में एरान ज्यादा ताकतवर है दुनिया की 145 देशों की ग्लोबल रंकिंग में एरान का जो नंबर है वो चौधवां आता है एरान के पास कुल 11,80,000 सैनिक हैं एरान के पास एक्टिव सैनिक 6,10,000 हैं जबकि रिजर्व सैनिबल 3,50,000 है एरान के पास 2,20,000 पैरा मिलिटरी के जवान हैं एरान के पास कुल 42,000 वायो सैनिक हैं अगर थल सैनिकों की बात की जाए तो एरान के पास 3,50,000 थल सैनिक हैं तो एरान के पास कुल 18,509 सैनिक हैं तो ये थी इरान की सैने ताकत की बात और अब बात करते हैं इसराइल की इसराइल दुनिया के 145 देशों के ग्लोबल रैंकिंग में सत्रवे इस्थान पर आता है इसराइल के पास 6,70,000 सैनिक हैं जबकि एफ्टिव सैनिकों की जो तादाद है वो 1,70,000 है और इसराइल के पास जो रिजर्व सैनिक फोर्स है वो 4,65,000 है इसराइल के पास मात्र 35,000 परामिलेटरी सैनिक हैं तो उसके पास 89,009 सैनिक हैं इसके लावा इसराइल के पास थल सैनिकों की जो तादाद है वो है 5,26,000 जबकि इसराइल के पास 9 सैनिक 19,500 हैं लेकिन सबसे दिल्चस्प और दिल दहला देने वाले हमले आसमान से होंगे इसराइल की वाई हुसेना इरान के मकाबले ज्यादा खतरनाक है इसकी बड़ी वज़य यह भी है कि इसराइल को अमेरिका का जबरदस्त सपोर्ट मिला हुआ है इसराइल के पास 612 रिजर्व एरक्राफ्ट हैं और 490 एक्टिव एरक्राफ्ट हैं जबकि इरान की वायु सेना के पास 551 एरक्राफ्ट है जो की रिजर्व में हैं वहीं 358 एक्टिव एरक्राफ्ट हैं। इरान के पास 186 फाइटर जेट्स हैं जिनमें से 121 किसी भी वक्त हमले के लिए तयार हैं। जबकि इसराइल के पास 241 फाइटर जेट्स हैं जिन मैंसे 293 हमले के लिए इस्टेंट बाइ मोड में हैं यानि कि एक सिगनल मिला और उन्होंने हमले की उड़ान भर ली तब बात अगर जमीनी ताकत की करें तो इरान के पास कुल मिलाकर 1996 टैंक हैं जिन मैंसे 1397 टैंक इस समय जंग के लिए तैयार हैं इसराइल पर हमला करने के लिए तैयार हैं तो वहीं इसराइल के पास इरान के मकाबले 1370 टैंक हैं जिन मैंसे 1096 टैंक हमले के लिए तैयार हैं दोनों देशों के पास aircraft carrier, helicopter carriers और destroyers नहीं है इरान के पास 7 frigate हैं तो इसराइल के पास एक भी नहीं है इरान के पास 19 submarine है तो इसराइल के पास 5 submarine है इरान के पास 21 petrol vessel है तो इसराइल के पास 45 petrol vessel है इरान के पास missile हैं तो इसराइल के पास technology बहतर है और इस्राइल के पास कई इस्तर के एर डिफेंस सिस्टम है इस्राइल इस्पेस में भी अंतरिक्ष में भी मिसाइलें उड़ा सकता है इस्राइल का आइरन डॉम सबसे मजबूत रक्षा का वच है पिछले साल हमास ने 7 अक्टूबर के दिन 20 मिनट में ताबर तोर तीन से पाँच हज़ार रॉकेट इस्राइल पर बरसाए थे लेकिन आइरन डॉम सामने आगया शील्ड बनकर और उसने 90 प्रतिश्यत हमास के रॉकेटों को आसमान में ही ओड़ा दिया अगर वो रॉकेट इस्राइल पर गिरे होती तो आप सोचिए कि कितनी भयानक तबाही होती है कितना खतरनाक मनज़र होता साल 2011 से ही आइरन डॉम इसराइल के निगरानी उस तो रॉक्षा कर रहा है आइरन डॉम अपनी तरफ आ रहे सो रॉकेटों में से 90 को मार गिराता है यह उसका रिकार्ड है गारंटी वाला रिकार्ड है यह सके लावा इसराइल ने अपने आइरन बीम लेजर पॉइंट डिफेंस सिस्टम को भी अक्टिवेट किया है यह सिस्टम काफी दूर से ही डॉन्स हुए रॉकेट हुए मिसाइल हुई मोटार हुई उन्हें आते देखकर आस्मान में ही जलाकर राक कर देता है इसके अलावा इसराइल की जो सबसे बड़ी ताकत मिसाइलों के पॉइंट अव यू से देखें है तो वो है एरो टू मिसाइल इस्राइल की Aero 2 मिसाइल का मुकाबला इरान की फतेह मिसाइल से किया जाता है इसे हद्ज की नाम से भी जाना जाता है और इस मिसाइल का वजन 1300 किलोग्राम है इसके तीन वेरियंट्स हैं और इन मिसाइलों में 1500 किलोग्राम का वारहेड लगा जाता है यह मिसाईले वायू मन्दल के बाहर भी जाने की शमता रखती हैं यानि कि यह अंतर्क्ष में भी किसी सेटलाइट को भी गिरा सकती हैं और किसी मिसाईल को भी वहाँ पर उड़ा सकती है यह एक घंटे में 9000 किलो मीटर की स्पीड से उड़ान भरती है ये मिसाइल अंतरक्ष में भी दूसरी मिसाइलों को उडाने का दम रखती है तो आप जंग के मुहाने पर इरान और इसराइल है साथ में लेबनान, यमन, सीरिया, इराक और गाजा के कई संगठन है ऐसे में इसराइल पर होने वाला इरान का हमला सदी की सबसे बड़ी जंग का जिम्मेदार माना चाएगा कड़क में फिल हाल इतना ही, नमस्कार झाल सकतल झाल झाल झाल